आज जो हम लोग टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो है INS VIKRANT के बारे में, जो हमारा नया एयरक्राफ्ट कैरियर है। देखिए इसकी खासियत क्या है। सबसे पहला यहाँ पढ़िए, this is the largest aircraft carrying carrier of India. ये अभी इंडिया की सबसे लार्जेस्ट एयरक्राफ्ट कैरियर है। इसका वेट क्या है? The weight of the aircraft carrier is 45,000 tons, पैंतालीस हज़ार टन भारी इसका वेट है। Warship design <clears throat> bureau W D B under the Cochin shipyard limited के द्वारा इसे बनाया गया है। Vikrant can operate a fleet of 30 aircraft including jets and multi role helicopters. मतलब इसमें 30 से भी ज़्यादा एयरक्राफ्ट <clears throat> फ्लीट इसमें रखा जा सकता है और इसमें इंक्लूड जेट्स भी हैं और multi role helicopters. Multi role helicopters मतलब जो विभिन्न विभिन्न प्रकार के काम कर सकते हैं। <clears throat> इस एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने में हमें 2.5 बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्ट करना पड़ा, मतलब 200 बिलियन रुपए यदि हमारे करेंसी में देखे जाएँ तो। This is the first indigenous aircraft of India, मतलब पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर ये हमारे देश का है। अब स्वदेश, स्वदेशी प्रकार से बना हुआ है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये पूर्णतः भारत के ही प्रोडक्ट से बना हुआ है। कुछ कुछ प्रोडक्ट बाहर से भी आए गए, मतलब फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट जो इसमें प्रोडक्ट लगाया गया है वो इंडिया का है, स्वदेशी है। इसकी लेंथ जो है, इसकी लंबाई जो है वो दो सौ बासठ मीटर है। टॉप स्पीड इसकी जो रही वो बावन किलोमीटर पर आवर की रहेगी। <clears throat> इसकी जो इंडोरेंस है, इनकी, इसकी जो क्षमता है एक बार में कवर करने की, रोटेशन करने की, एक चक्कर लगाने की, वो तेरह हज़ार नौ सौ किलोमीटर का रेंज ये कवर कर सकती है आपके समुद्री क्षेत्र का। और ship has twenty two hundred two thousand three hundred crews member, मतलब इसमें तेईस सौ आपके मेंबर्स रह सकते हैं, आपके जवान इसमें नौसेना के रह सकते हैं। अब इससे पहले ही हमारे पास एक एयरक्राफ्ट कैरियर था पहले से, जिसका नाम I N, I N S Vikramaditya था। ये उस, इससे छोटा था।
अब दोनों को देखा जाए तो इंडिया के पास अब दो एयरक्राफ्ट कैरियर मौजूद हो गया है। पहला है I N S I N S Vikramaditya और दूसरा है INS VIKRANT. तो ये एक चीज़ और जानकारी इसमें आप देख लीजिए कि Cochin shipyard limited C S L is the biggest shipyard of India. मतलब सबसे बड़ा बिगेस्ट शिपयार्ड जो इंडिया का है वो है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड। लास्ट यहाँ देखिए, India plan another aircraft carrier which is I N S Vishal probably completed.